हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फोर्थ अप्रैल से लेकर टेंथ अप्रैल तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और मैं अभी आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी चीज़ के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि कुछ लोगों का मुझे इंस्टा पे मैसेज आया, मैम हम आपको कॉल करना चाह रहे हैं, आपका नंबर नहीं मिल रहा है। और हो सकता है कि जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा और आप अपना पर्सनल सेशन भी बुक करा सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए Aquarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं seven of swords and new beginnings. और देखिए न्यू बिगनिंग्स का कार्ड बहुत ही क्लियरली किसी लेवल पे किसी तरीके की नई बिगनिंग, नई शुरुआत होने की या फिर चाहने की बात करता है। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं एस्केपिज्म वाली एनर्जीज की बात करता है, लोगों से, सिचुएशन से, प्रॉब्लम से, इश्यूज से बचने बचाने की बात करता है। यानी कि आप अपफ्रंट होके किसी भी चीज़ को डील नहीं करना चाह रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। और देखिए इन the process हो सकता है आप थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं या फिर डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। अपने गोल, अपने मकसद को लेकर एक क्लैरिटी भी नहीं रहती हुई दिख रही है। और अगर ऐसा आप भी पाएँ Aquarius तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके आसपास हैं वो काफ़ी मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, उनकी इंटेंशंस, उनके मोटिव्स आपके लिए ठीक नहीं हैं। और अगर ऐसा आप Aquarius महसूस करें तो थोड़े से कॉशियस, थोड़े से कॉन्शियस आप रहें, ब्लाइंडली किसी पे भी ट्रस्ट इस वीक आप ना करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं six of wands and partnership and alliances. और देखिए सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं विक्ट्री की बात करता है, ट्रायम्फ की बात करता है, सक्सेस की बात करता है। तो पीछे किसी भी चीज़ पे अगर आप एफर्ट कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, तो उसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी एक विक्ट्री, एक सक्सेस पर्सनल फ्रंट में मिलती हुई दिख रही है, जिसकी वजह से या फिर अदरवाइज़ जो भी लोग आपके आसपास हैं, आपके लव्ड वंस, आपके क्लोज वंस, काफ़ी you know उनकी तरफ से एक अप्रिसिएशन मिल रहा है, रिकग्निशन मिल रहा है और बहुत ग्रेट भी आप फील करते हुए दिख रहे हैं। एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट रहता हुआ दिख रहा है। एंड डीपर लेवल के लिए पार्टनरशिप्स एंड अलायंस का कार्ड कहता है कि आप नए लोगों से मिल रहे हैं या फिर मिलना चाह रहे हैं, नए कनेक्शंस आपके बन रहे हैं, आप ज़्यादा लोगों से इंटरेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से बात कर रहे हैं। अपना कोई पर्सनल इशू भी कुछ लोग हो सकता है, अपने किसी लव्ड वन या फिर लव्ड वंस के साथ डिस्कस कर रहे हैं। तो देखिए ओवरऑल पर्सनल फ्रंट के लिए काफ़ी ब्यूटीफुल एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, लेकिन प्रोफेशनल फ्रंट के लिए फिर से मैं कहूँगी थोड़ा सा you know upfront होके चीज़ों को डील करने की ज़रूरत है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए लव अबाउंड्स का कार्ड है। देखिए बहुत ही क्लियरली ये कार्ड आपको कहता है कि जो भी नई बिगनिंग इस वीक आपकी लाइफ में हो रही है, आप उसको बहुत ही एक जॉयफुली welcome करें। क्योंकि देखिए यहाँ पे प्रोफेशनल फ्रंट में हमने देखा न्यू बिगनिंग्स के ऊपर सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, जहाँ पे आप चीज़ों से बच रहे हैं, एस्केप कर रहे हैं, अपफ्रंट होके नहीं डील कर रहे हैं। शायद आप इस न्यू बिगनिंग से भी बचना चाह रहे हैं। और होता भी है Aquarius की नई बिगनिंग्स चाहे जितनी भी अच्छी हों, लेकिन हंड्रेड परसेंट हम उनके बारे में नहीं जानते हैं, तो कहीं एक एंग्शियस सी एनर्जीज़ होती हैं, हम बहुत कंफर्टेबल नहीं फील करते हैं। तो देखिए अगर ये रीज़न है तो मैं आपको यही कहूँगी कि जब तक आप एक्सप्लोर नहीं करेंगे तब तक आप नई चीज़ को जान भी नहीं पाएंगे। और यहाँ पे देखिए बहुत ही क्लियरली अगेन लव अबाउंड्स का कार्ड कहता है कि ये नई बिगनिंग आपकी लाइफ में हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन लाने वाली है, तो इसको ज़रूर आप welcome करें, इसके लिए ज़रूर एक एक्सेप्टेंस आप लेकर आएँ। एंड चक्रा से आप लोगों के लिए थ्रोट चक्रा का कार्ड है और इसके हिसाब से टर्कोइज या फिर ऑल शेड्स ऑफ ब्लू आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। और देखिए दूसरी बात थ्रोट चक्रा का कार्ड कहता है कि अपने कम्युनिकेशन पे आप थोड़ा सा you know attention दें। आप लोगों के साथ किस तरीके से अपनी फीलिंग्स, इमोशंस को कम्युनिकेट कर रहे हैं, क्या वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं, क्या you know आपकी टोन है, क्या कॉन्वर्सेशंस आपकी तरफ से हो रही हैं, और आप अपने सेल्फ के साथ भी किस तरीके से बात कर रहे हैं, नेगेटिवली या पॉजिटिवली। अगेन उसके लिए थोड़े से अटेंटिव इस वीक आप ज़रूर रहें।
तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।